अस्सलामुअलैकुम। Welcome to Anglo Urdu High School English Medium, कक्षा नौ, विषय हिंदी, व्याकरण कहावतें। आज हम कहावतों के बारे में जानेंगे, इनको कैसे लिखा जाता है और इन कहावतों को कैसे उपयोग किया जाता है, इस बारे में समझेंगे। हम लोगों को उचित है कि दूसरों के लिए जिएं। जो तन मन धन से परोपकार करते हैं वे ही धन्य हैं। यदि अपने के लिए जन्म गवा दिया तो क्या किया? अपना पेट तो कुत्ता भी भर लेता है। उपर्युक्त अनुच्छेद में अपना पेट तो कुत्ता भी भर लेता है कहावत है, जो अर्थ का पूर्ण रूप से स्पष्ट करने वाला स्वतंत्र वाक्य है, जिसका उपयोग किसी कही हुई बात के समर्थन में प्रयुक्त होता है। कहावत का संबंध किसी न किसी घटना से हुआ करता है। लोग उस घटना से संबंधित कोई पंक्ति पढ़ लिया, गढ़ लिया करते हैं और जब कभी वैसा प्रसंग आता है तब वे उस पंक्ति को दोहराकर घटनाजनित बातों की पुष्टि करते हैं। जैसे यदि कोई किसी कार्य को बहुत ही सुंदर ढंग से प्रस्तुत करने की बात करे और प्रस्तुतिकरण का मौका देने पर कोई बहाना बनाए तो उसके बारे में कहा जाएगा, नाच न जाने आंगन टेढ़ा। अर्थात जब कोई विशेष अनुभव सामान्य जनजीवन में सबके मन और बुद्धि पर अपना प्रभाव डालने में समर्थ हो जाता है, तब उस अनुभव का कथन कहावत का रूप धारण कर लेता है। कहावत लोक से संबंधित है, इसलिए इसका नाम लोकोक्ति भी है। लोकोक्ति शब्द दो शब्दों के मेल से बना है, लोक प्लस उक्ति, जिसका अर्थ है लोक में प्रचलित उक्ति या कथन। ऐसा कथन जो व्यापक लोक अनुभव पर आधारित हो, लोकोक्ति या कहावत कहलाता है। लोकोक्ति या कहावत मानव के अनुभवों की सुंदर अभिव्यक्तियाँ हैं। यह वर्तमान पीढ़ी को पूर्वजों से उत्तराधिकार के रूप में प्राप्त होती है। उसमें गागर में सागर अथवा बिंदु में सिंधु भरने का अद्भुत गुण होता है। इनके प्रयोग से भाषा का सौंदर्यपूर्ण, स्पष्ट तथा प्रभावशाली हो जाता है। प्रमुख कहावतें, उनके अर्थ एवं वाक्य प्रयोग। देखिए यहाँ पर हमें कुछ कहावतें दी हुई है। नंबर वन है, अंत भले का भला। अच्छे काम का परिणाम अच्छा होता है। शैलेश कष्ट सहकर भी ईमानदारी से परिश्रम करता है, इसी कारण वह आज ऊंचे पद पर पहुंच गया, इसलिए कहा गया है अंत भले का भला। चलिए दूसरी पंक्ति देखें हम तो दूसरी कहावत हमें दी है, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा। अयोग्य शासक के कारण कुप्रशासन, उस कार्यालय का कोई कर्मचारी काम नहीं करता क्योंकि वहाँ का अधिकारी ही भ्रष्ट है। चारों तरफ अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा वाली बात है। चलिए नंबर थ्री देखते हैं तो अंधी पीसे कुत्ता खाए, काम करे कोई फल कोई खाए। देखिए इस कहावत में हमें बताया है कि यहाँ पर काम कोई करता है और उसका फल यानी कि उसका जो क्रेडिट होता है वो कोई और ले जाता है। पिता ने दिन रात कमाई करके धन इकट्ठा किया और उसका बेटा मौज उड़ाते उड़ाते नहीं थकता। इसी को कहते हैं अंधी पीसे कुत्ता खाए। नेक्स्ट, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुक गई खेत। हानि हो जाने पर पछताने से क्या लाभ। पहले तो बहुत समझाने पर भी तुमने परिश्रम नहीं किया, अब असफल हो गए तो आँसू बहाने लगे। क्या तुम नहीं जानते अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। यानी इसमें इसको दूसरे रूप में बताएँ तो ऐसे भी कह सकते हैं कि वक्त निकल जाने के बाद कोई चीज़ का एहसास होना, वो भी ये कहावत से संबंधित हो सकता है। मार के पीछे भूत भागे, किसी की तरह से समस्या का हल करना। जब समस्या हद से बढ़ जाती है तब सरल उपाय के बजाय कठिन या शिक्षात्मक रवैया अपनाना। आँख का अंधा नाम नयन सुख, गुणों के विरुद्ध नाम होना। उसका नाम तो है वीर सिंह, मगर वह रात में चूहे से डर गया। उसे देखकर तो यही कहावत याद आती है, आँख का अंधा नाम नयन सुख। नेक्स्ट दी है हमें, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास। अच्छा काम छोड़कर महत्वहीन काम में लग जाना। तुम्हें छात्रावास में इसलिए भेजा था कि तुम परीक्षा में अव्वल आ सको, पर तुमने तो यहाँ रहकर भी बेकार की बातों में समय बर्बाद करना शुरू कर दिया। इसे कहते हैं आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास। एक पंथ दो काज, एक साधन से दो काम होना। मैं दिल्ली नौकरी का साक्षात्कार देने के लिए गया था, वहाँ लाल किला आदि भी देख आया। इसे कहते हैं एक पंथ दो काज। नेक्स्ट हमें दी है कंगाली में आटा गीला, मुसीबत में और मुसीबत आना। आए दिन हम देखते हैं कि कितने लोगों की आदत होती है कि कभी ऐसे जो वाक्य होते हैं उन वाक्यों को ऐसे प्रस्तुत नहीं करते कि ये मुसीबत भी थी और वो मुसीबत भी आ गई, पर ऐसी कहावत का उपयोग कर लेते हैं कंगाली में आटा गीला। तो इसका मतलब होता है व्यापार हेतु कल बैंक से रुपया उधार लाया था, वह भी चोरी हो गया। सच है कंगाली में आटा गीला। देखिए यहाँ पर हमें कहावत भी दी है, उसका मतलब भी बताया है और उसे वाक्य में प्रयोग करके भी हमें समझाया है। नेक्स्ट हमें दी है कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली। दो व्यक्तियों की स्थितियों में अंतर बताता है। ये जो कहावत है, ये कहावत हमें दो व्यक्तियों की स्थिति में अंतर बताते हैं।
उस साधारण गायिका की तुलना लता मंगेशकर से करना उचित नहीं। कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली। नेक्स्ट हमें दी है ईश्वर की माया कहीं धूप कहीं छाया। अब देखिए ये जो कहावत है ये भाग्य की विचित्रता बताएगी। कुछ लोग दूसरों के लिए मंदिर तथा धर्मशालाएं बनवाते हैं तथा कुछ अपने लिए एक समय का भोजन नहीं जुटा पाते। इसे कहते हैं ईश्वर की माया कहीं धूप कहीं छाया। नेक्स्ट है एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा। एक दोष के साथ साथ दूसरा दोष भी लग जाना। वह शराबी तो था ही, जुआ भी खेलने लगा। इसे कहते हैं एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा। देखिए हमें यहाँ पर काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, खिसियानी बिल्ली खम्बा नोचे, घर की मुर्गी दाल बराबर, चार दिनों की चांदनी फिर अंधेरी रात, छछुंदर के सिर में चमेली का तेल, जाको राखे साइयाँ मार सके न कोई, डूबते को तिनके का सहारा, नाम बड़े दर्शन छोटे, नाच न जाने आंगन टेढ़ा, पर उपदेश कुशल बहु तेरे, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, मन चंगा तो कठौती में गंगा, होनहार बिरवान के होत चिकने पात, हाथ कंगन को आरसी क्या। इन सारी कहावतों के अर्थ और इनके वाक्य के अंदर कैसे उपयोग किया जाता है इस बारे में हमको यहाँ पर दिया है। Now students, आप लोगों को इस वीडियो के साथ साथ मैंने जैसे आपको कहावत के बारे में समझाया है, आपको वो तो समझ आ ही गया होगा, पर आप लोगों को इस कहावत में और इस वीडियो में टोटल 26 कहावत दी हुई है और ये 26 कहावतें आपको अपनी हिंदी की नोटबुक पे अच्छे अक्षर में सुंदर हैंडराइटिंग से लिखनी है। Thank you for watching. जज़ाकल्लाह।